Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का स्वागत है आज के इस physics के क्लास पर। और आज का हमारा जो physics का क्लास है, class 11th का ऑक्सीलेशन का चैप्टर, दोलन का chapter, lecture number 4। Previous class में हम लोगों ने ऑक्सीलेशन का कंप्लीट कॉन्सेप्ट पढ़ा और इसके ठीक पहले वाले क्लास में मैंने आपको simple harmonic motion of the spring पढ़ाया, मतलब स्प्रिंग की सरल आवर्ती गति। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं, वो है simple harmonic motion of the simple pendulum, सरल लोलक के सरल आवर्ती गति पर डिस्कस करेंगे। ओके, तो क्लास हम स्टार्ट करें। क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको मैं Unacademy का एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको दे दूं, जो आपके लिए बहुत मज़ेदार और बहुत फायदे का भी ये कह सकते हैं। देखिए कैसे हमारा NEET UG का जो मेगा कॉम्बैट है वो अगेन एक नए फीचर के साथ अब आपको मिलेगा। न्यू फीचर में आपको क्या मिलेगा मैं आपको बताता हूं कि Unacademy के कॉम्बैट में आपको न्यू फीचर क्या मिलेगा। नीट 2022 के प्रिपरेशन के लिए ये बहुत बेस्ट है। आपको 28 क्वेश्चन 45 मिनट्स में मिलेंगे। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस बार के कॉम्बैट में आप अपना रियल टाइम चेक कर पाएंगे कि आप किस क्वेश्चन को कितने देर में अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। आपको लाइव स्कोरिंग मिलेगा, आपको तुरंत हर क्वेश्चन के बाद स्कोरिंग मिलेगा कि आपका स्कोर कितना हुआ, आपका ऑल इंडिया लेवल पर रैंक क्या हुआ, आपने कितना टाइम लिया। रियल टाइम रैंक आपको मिलेगा कि टाइम के अकॉर्डिंग जो जितना फास्ट आंसर देगा तो टाइम के अकॉर्डिंग उसका रैंकिंग होगा। क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है टाइम मैनेजमेंट की, आप उतने क्वेश्चन कितने समय में कर पाते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि रियल टाइम आपको मिलेगा। और ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अब हमारा जो कॉम्बैट है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में होने वाला है। कि HINDI MEDIUM स्टूडेंट्स के लिए पहले बहुत से कॉम्बैट में HINDI MEDIUM के क्वेश्चन नहीं मिलते थे, अब आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में क्वेश्चन मिलेगा। जैसे नीट का पेपर आपको दोनों लैंग्वेज में मिलता है, एग्जैक्टली उसी तरह से मिलेगा। तो ये नीट का हमारा नया फ्यूचर है, फीचर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये स्कॉलरशिप टेस्ट है, आपको इसमें स्कॉलरशिप भी मिलेगा आपके रैंक के अकॉर्डिंग। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको इनरोल करिए। और ये आपको डेट है इसका मई 22, संडे मई 22 को इसका डेट है 11 ए एम में। और आप इसमें इनरोल्ड होने के लिए आप मेरा Referral Code जरूर यूज़ करिए। और ये मेरा कोड है JPSIRLIVE, JPSIRLIVE code आप यूज़ कर लिए। subscription के लिए भी आप ये कोड यूज़ करके इसमें आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। ओके, तो ये आप बहुत जल्दी से जल्दी आप इसको इनरोल कर लीजिए और इस टेस्ट पर आप बैठिए और अपने नीट 2022 के प्रिपरेशन को प्रॉपर चेक करिए कि आप टाइम मैनेज कर पा रहे हैं कि नहीं। इसी पर्पस के लिए इसको बनाया गया है। ओके, नाउ स्टार्ट क्लास। तो अब हम अपने क्लास में आज ऑक्सीलेशन को पढ़ें और ऑक्सीलेशन का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम डिस्कस करने वाले हैं।
ऑक्सीलेशन दोलन। दोलन में हम पढ़ रहे हैं सरल आवर्ती गति। तो सरल आवर्ती गति हमने स्प्रिंग का पढ़ा, आज हम पढ़ेंगे simple harmonic motion of simple pendulum, सरल लोलक। हमारा टॉपिक है सरल लोलक, सिंपल पेंडुलम। देखो ये एक ऐसा टॉपिक है physics का, ऑसिलेशन के चैप्टर का, आप इमेजिन नहीं कर सकते कि इसमें से क्वेश्चन ना आए। मतलब physics का पेपर हो, चाहे आपके स्कूल लेवल का एग्जाम हो, चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, कोई सा भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, आप आईआईटी दे रहे हो, आप नीट के एग्जाम दे रहे हो, आप एनडीए से रिलेटेड एग्जाम दे रहे हो, सभी में ऑसिलेशन के चैप्टर जरूर आते हैं और उसमें सिंपल पेंडुलम सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। तो ये बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है। आज मैं इसके कॉन्सेप्ट को कंप्लीट करता हूँ और उसके बाद फिर हम, आपको मालूम है कि ये हमारा जो क्लास है वो इलेवेंथ क्लास का जो हमारा क्लास पहले चल रहा था उसका कंप्लीशन क्लास है। हमने एक LIVE CLASS फिर से शुरू कर दिया है नए सिलेबस से, ये तो रिकॉर्डेड है, और उस LIVE CLASS में हम रेगुलर 8 PM में आते हैं और वहाँ पर हमने इलेवेंथ क्लास को शुरुआत से स्टार्ट किया है, तो आप वो क्लास भी अटेंड करिए। ये तो हमारा सिलेबस प्लेलिस्ट पर मिलेगा, इसके पहले के पूरे सिलेबस हमने पूरा कर लिया है। तो देखो सिंपल पेंडुलम, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सरल लोलक एक्चुअल में होता क्या है। सरल लोलक हम कहते किसको हैं ये हम सबसे पहले आपको बता दें। ये कोई दृढ़ आधार है सपोज, और इस दृढ़ आधार पर हमने एक थ्रेड से, एक रस्सी से, सबकी प्रॉपर्टी अभी मैं आपको एक एक करके बताते जाता हूँ, थ्रेड की क्या प्रॉपर्टी है, किसकी क्या प्रॉपर्टी है। पहले मैं प्रॉपर फिगर डायग्राम मैं ड्रा कर दूं सबसे पहले। देखिए यहां पर आप फिगर में देख रहे हैं कि यह एक दृढ़ आधार है और इसमें एक रस्सी से ये लटका हुआ है। इसको हम कहते हैं पेंडुलम का बॉब, बॉब मतलब गोला, और ये यहाँ पर लटका हुआ है इस धागे से। इसकी लंबाई मान लो एल है, जिसको हम इसकी प्रभावी लंबाई कहते हैं। एल लंबाई के धागे से वो लटका हुआ है।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस रस्सी की या इस धागे की जो प्रॉपर्टी है वो क्या है। तो इसमें दो प्रॉपर्टी होना बहुत ज़रूरी है। पहला तो यह है कि यह ट्विस्टलेस हो, मतलब तन्यता ना हो। ऐसा नहीं कि उसमें हम बाब को लटकाएं और धागा फिर क्या है लंबा होने लगे तो उसका लेंथ प्रभावित होगा। इसलिए ऐसा थ्रेड यूज किया जाता है जिसमें तन्यता ना हो, स्ट्रेच ना हो। दूसरा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इसमें होता है ऐंठन रहित हो। ऐंठन रहित मतलब उसमें ट्विस्ट ना हो, क्योंकि यदि उसमें ऐंठन वाला धागा यूज करेंगे तो जैसे हम बॉब को लटकाएंगे वो गोल गोल घूमने लगेगा, गोल गोल घूमने लगेगा तो प्रॉपर ऑक्सीलेशन नहीं करेगा। तो धागे की दो प्रॉपर्टी मैंने बताया, पहला तो वह तन्यता रहित हो और दूसरा ऐंठन रहित हो। क्लियर? ये बात जानना आपको बहुत जरूरी है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि दृढ़ आधार से लेकर इसका जो केंद्र होता है, ये बाब का जो केंद्र होता है वहां तक की लंबाई को हम प्रभावी लंबाई कहते हैं। मतलब इसकी प्रभावी लंबाई निकालने के लिए इस रस्सी की लंबाई में ये जो गोला है उसके त्रिज्या को ऐड किया जाता है। जब दोनों को जोड़ेंगे तभी एल का मान मिलेगा। कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, केवल धागा की लंबाई को एल समझते हैं। तो मैंने चित्र में प्रॉपर बना दिया है कि धागे की लंबाई के साथ साथ उसमें उसके रेडियस को भी काउंट किया जाएगा, उसकी त्रिज्या को भी जोड़ा जाएगा। ओके, ये होता है। इसके बाद बता दूं इस बाब की प्रॉपर्टी, जो गोला बनाया गया है यहाँ पर, वो गोले की भी दो प्रॉपर्टी होती है। पहले तो ये कि वो नॉन मैग्नेटिक मटेरियल का बना हो, अचुंबकीय पदार्थ का बना हो, लोहे का, निकिल का, कोबाल्ट का हम उसको नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि यदि हम उसको चुंबकीय पदार्थ का बना दें तो नीचे हमारी पृथ्वी है और इसकी सहायता से पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का ही हम गणना करते हैं, लास्ट में डिस्कस करेंगे हम आपसे। तो पृथ्वी स्वयं अपने आप में एक चुंबक है और यदि हम इस गोले को चुंबकीय पदार्थ का बना दें तो पृथ्वी क्या करेगा, उसको अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। तो पृथ्वी के अपनी ओर अट्रैक्ट करने के कारण उसका ऑक्सीलेशन अफेक्टेड होगा, उसका जो दोलन है वह प्रभावित होगा। इसलिए उसको ऐसे मटेरियल का बनाया जाता है जो नॉन मैग्नेटिक मटेरियल हो, जनरली ब्रांच वगैरह का इलाज का बनाते हैं। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, वो हाई डेंसिटी का मटेरियल हो। हाई डेंसिटी का मतलब बहुत अधिक घनत्व हो, मतलब उसकी आकृति छोटा से छोटा हो और भार उसका बहुत अधिक हो। ये तभी पॉसिबल है कि हम वहाँ पर उसको हाई डेंसिटी का, बहुत अधिक घनत्व का मटेरियल यूज़ करें। ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि यदि हम इसको बड़ा कर देंगे तो जब ये ऑक्सीलेशन करेगा तो हवा का जो रेजिस्टेंस है, मतलब हवा का जो विरोध है, वो ज़्यादा प्रभावी हो जाएगा। सपोज हम इसके जगह में थर्मोकोल का बाल लटका दिए तो थर्मोकोल के बाल को ऐसा करके छोड़ेंगे तब तो हवा उसको नीचे गिरने ही नहीं देगा। आप बात समझ गए होंगे, मतलब पिंड भारी से भारी हो लेकिन आयतन उसका कम से कम हो। ये कब पॉसिबल है? Density equal to mass upon volume होता है। तो वॉल्यूम को कम से कम रखना है तो मास को ज़्यादा से ज़्यादा रखना पड़ेगा, इसलिए उसका डेंसिटी भी ज़्यादा होगा। That means high density material होता है, it should be high density material. Okay, तो ये हम रखते हैं। अब इसके बाद करते क्या है, बहुत ध्यान से समझना, यहाँ पर पूरा एक्सप्लेनेशन फिगर पर ही बेस्ड है। इस टॉपिक में जो स्टूडेंट इसके फिगर को समझ पाता है वही इस टॉपिक को समझ पाता है। आज के क्लास में स्पेशली मैं सिर्फ आपको सिंपल पेंडुलम पढ़ाऊंगा। देखो मैं एक एक टॉपिक को लेके इतना फोकस स्टडी आपको करा रहा हूँ, मैंने स्प्रिंग के साथ इसको अटैच करके नहीं पढ़ाया, और मैंने शायद बोला भी था, वो वीडियो आपने देखा होगा तो उसके लास्ट में मैंने बोला था कि मैं सिंपल पेंडुलम को जानबूझ के इसके साथ नहीं पढ़ा रहा हूँ। बहुत छोटा वीडियो मैंने बनाया था, वो इसलिए कि मिक्सअप मत हो, मतलब एक टॉपिक पर स्पेशलिटी होनी चाहिए आपकी कि भाई सिंपल पेंडुलम पढ़ा तो इस क्लास में सिर्फ सिंपल पेंडुलम का पूरा डीपली स्टडी किया। तो ध्यान रखना, मैं आज सिंपल पेंडुलम ही पढ़ाऊंगा और बहुत डेप्थ में पढ़ाऊंगा, क्योंकि एक चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखना, यदि कॉम्पिटिटिव आपका टारगेट है तो पहला आपको काम करना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट पर बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, कॉम्पिटिटिव के प्लानिंग में रहते हैं कि मेरा नीट निकालना है, लेकिन बेसिक फाउंडेशन को सुपरफिशियल पढ़ लेते हैं, ऐसे ऊपर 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 पढ़ लेते हैं, ऐसे कॉम्पिटिटिव नहीं निकलेगा। फर्स्ट रिक्वायरमेंट इज कॉन्सेप्ट, पहली आपकी आवश्यकता कॉन्सेप्ट है। तो इस तरह के क्लास को बहुत इंपॉर्टेंस देके पढ़ा करो। चलिए अब देखो, जब हम यहाँ पर पहुंच जाते हैं, हमने अपने बॉब को क्या किया, थीटा डिग्री से विस्थापित कर दिया, जो कि अल्प कोण होता है, बहुत छोटा कोण होता है। क्यों होता है आगे मैं डिस्कस करूंगा कि क्यों वो छोटा कोण होता है। अब जब ये यहाँ पहुंचेगा तो इसमें कितने बल कार्य करेंगे, ये बल के घटकों के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करें तो यहाँ पर कौन कौन सा बल कार्य करेगा, थोड़ा ध्यान से समझना। यहाँ पर एक बल कार्य करेगा नीचे की ओर, जो कि इसका भार होगा, क्योंकि किसी भी पिंड का भार लंबवत ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर कार्य करता है, ये इसका भार हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो, इसके यदि हम दो कंपोनेंट्स निकालना चाहें तो एक इसका कंपोनेंट इस तरह से क्या हो जाएगा, ये सीधा सीधा मैं इधर इसको ड्रा कर दूं तो ये थीटा है, तो यह भी कोण थीटा होगा, संगत कोण है ये, वो भी थीटा होगा। और यहाँ पर हम एक कंपोनेंट लेते हैं इसका, ये ये कंपोनेंट हमने ये लिया। तो नेचुरली आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो कंपोनेंट्स हम निकाल रहे हैं एम जी का, तो इस डायरेक्शन में थीटा के पास है, तो ये हो जाएगा M G cos theta. Theta का पास कास होता है, आप लोग को कई बार बता चुका हूं मैं, तो थीटा का पास वाला कास होता है, तो एम जी कास थीटा होगा। और ये जो ग्रीन कलर का कंपोनेंट मैंने बताया है, ये बनेगा एम जी साइन थीटा, ये बनेगा एम जी साइन थीटा। तो दो घटक यहाँ पर काम करेंगे, M G cos theta, M G sine theta. और यहाँ पर ये रस्सी में तनाव उत्पन्न होगा टी, जो कि ऊर्ध्वाधर, सॉरी केंद्र की ओर होगा, जहां से वो लटका हुआ है। अब आप फिगर को बहुत ध्यान से समझना, ये एम जी कास थीटा जो है वह तनाव बल के साथ में बैलेंस हो जाएगा। तो एम जी कास थीटा जो फोर्स है वह टेंशन फोर्स के साथ में बैलेंस हो जाएगा। और ये जो M G sine theta force है, ये जो M G sine theta force है, ये इस बॉब को वापस लेके आएगा। तो जब ये बॉब वापस आएगा तो एम जी साइन थीटा के कारण आएगा, इसलिए यहाँ पर एम जी साइन थीटा को प्रत्यानयन बल कहते हैं। इसका नाम है प्रत्यानयन बल।
इंग्लिश में बोलते हैं रेस्टोरिंग फोर्स। प्रत्यानयन बल इंग्लिश में बोला जाता है रेस्टोरिंग फोर्स। प्रत्यानयन बल का मतलब होता है वह बल जो पेंडुलम को अपने प्रारंभिक स्थिति में या किसी भी पिंड को अपने प्रारंभिक स्थिति में लाने वाले बल को हम क्या कहते हैं, प्रत्यानयन। प्रत्यानयन संधि विच्छेद करोगे तो प्रत्यानयन मतलब प्रारंभिक स्थिति में लाने वाला बल। तो ये एम जी साइन थीटा इसको वापस ले आता है। अब क्या होता है, हमारा ये जो बॉब है यह एम जी साइन थीटा के कारण यहाँ चला आता है, लेकिन यहाँ आके वो रुकता नहीं है। क्यों नहीं रुकता? क्योंकि अब तो उसके पास गति जड़त्व है, काइनेटिक इनर्शिया है, और जो पिंड गतिशील है वो हमेशा गतिशील रहना चाहता है। तो ये फिर क्या होता है, ये पिंड फिर ये आगे बढ़ जाता है और आगे बढ़ने के बाद यह फिर यहाँ पहुंच जाता है और यहाँ पहुंचकर यह इस पोजीशन पर पहुंच जाता है, ये यहाँ पहुंच जाता है और दोबारा फिर वो वापस आता है और ये प्रक्रिया लगातार चलते रहती है और इस प्रकार से पेंडुलम क्या करता है, दोलन करता है। अब इस दोलन को हमको सरल आवर्ती गति प्रूफ करना है। तो यहाँ तक आपको बात क्लियर, एक बार ध्यान से सुनो। एम जी के दो घटक होते हैं, M G cos theta, M G sine theta. M G cos theta तनाव बल के साथ बैलेंस हो जाता है, एम जी साइन थीटा उसको प्रारंभिक स्थिति में लेके आता है जिसे हम प्रत्यानयन बल कहते हैं। एम जी साइन थीटा इसको प्रारंभिक स्थिति में लाता है, ये इसकी माध्य स्थिति कहलाती है। माध्य स्थिति में आने के बाद वह रुकता नहीं और गति जड़त्व के कारण आगे बढ़ जाता है। फिर यहाँ पहुंच के वह फिर त्वरण के कारण एम जी साइन थीटा के कारण वो वापस आता है। ये प्रक्रिया चलते रहती है और ये दोलन करता है। अब यहाँ पर देखो ये थीटा है और यहाँ से यहाँ तक का जो इसका विस्थापन है जो कि एक चाप की तरह है, इस तरह से इसको हम वाई कहते हैं। और इसका एक दोलन कैसे काउंट होता है ध्यान से सुनना। ये यहाँ से जाता है, फिर वापस आता है, फिर यहाँ तक जाता है, फिर वापस आता है, इसको इसका एक ऑक्सीलेशन कहते हैं। मतलब अपने मिड पोजीशन से राइट साइड जाना, फिर मिड पोजीशन पर आना, फिर लेफ्ट साइड जाना और फिर मिड पोजीशन पर आना, इसको हम इसका क्या कहते हैं, वन ऑक्सीलेशन कहते हैं, एक दोलन कहते हैं। तो ये है बेसिक कॉन्सेप्ट सिंपल पेंडुलम का। अब सबसे पहले हम इसकी गणना करेंगे। तो पहले हम इसकी गणना करेंगे, सबसे पहले हम इसकी गणना करेंगे कि इसकी गति सरल आवर्ती गति होती है। The motion of pendulum is simple harmonic motion. पहले हमको प्रूफ करना है कि इस पेंडुलम की गति क्या होती है, सरल आवर्ती गति होती है, सिंपल हार्मोनिक मोशन होता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे प्रत्यानयन बल। चूंकि हमको मालूम है कि प्रत्यानयन बल F बराबर होता है एम जी साइन थीटा, ये मैंने आपको बताया यहाँ पर। तो एम जी साइन थीटा क्या होता है, प्रत्यानयन बल होता है। This is relation number first, ये रिलेशन नंबर फर्स्ट है। बट अपने को पता है कि कोई भी पिंड जब पीरियोडिक मोशन करता है, आवर्ती गति करता है, तो उसका बल होता है द्रव्यमान गुणित त्वरण। यहाँ पर अल्फा क्या है, उसका त्वरण है, एक्सेलरेशन है। तो F equal to M G sine theta और F equal to M into alpha होता है। इस प्रकार से क्या करें, दोनों को कंबाइन कर दें एक तथा दो से, तो क्या मिल जाएगा अपने को, एम अल्फा इक्वल टू मिल जाएगा एम जी साइन थीटा, क्योंकि दोनों एक ही पिंड पर लगने वाले समान बल हैं, तो M alpha M G sine theta के बराबर हो जाएगा। और यहाँ पर चिन्ह लगाएंगे हम माइनस, माइनस चिन्ह क्यों लगाएंगे, क्योंकि प्रत्यानयन बल क्या है, उसके विपरीत दिशा में कार्य करता है। पिंड को हम ऊपर ले जाते हैं और प्रत्यानयन बल उसको नीचे लाना चाहता है, तो दोनों की दिशा विपरीत होने के कारण यहाँ पर हम माइनस साइन यूज करेंगे। अब यहाँ पर आप देखो दोनों साइड से हम एम एम को कैंसिल आउट कर देंगे। दोनों साइड से एम एम को कैंसिल आउट करने के बाद हमको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, देखो यहाँ पर हमको मिल जाएगा अल्फा इक्वल टू जी, और यहाँ पर जो साइन थीटा है उस साइन थीटा में थीटा बहुत छोटा कोण होता है, तो थीटा अल्प कोण होने के कारण उसको हम लिख सकते हैं ओनली थीटा, क्योंकि साइन थीटा के साथ का कोण जब बहुत छोटा होता है तो हम साइन थीटा को थीटा लिख सकते हैं। तो alpha equal to minus G into theta होगा। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, that implies, that implies alpha equal to minus G into, अब थीटा का मान इस चित्र से देखो, ये थीटा है, ये कोण है, और कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या, तो यहाँ पर y क्या है, चाप है, और ये जो L है उसकी त्रिज्या है इस चाप की, तो y अपान L हो जाएगा। तो थीटा को हम लिख सकते हैं y upon L, that implies, आगे हम इसको सॉल्व करें तो अल्फा इक्वल टू, यहाँ पर थोड़ा ध्यान से देखना आप कि यहाँ पर ये g और ये L ये दोनों कांस्टेंट है, क्योंकि गुरुत्वीय त्वरण किसी भी पोजीशन पर नियत होता है और लंबाई तो नियत है, धागा तो मैं शुरू में बता दिया कि वो छोटा बड़ा नहीं हो सकता, तो दोनों कांस्टेंट हो जाते हैं। तो यहाँ पर लिख सकते हैं alpha equal to minus Y, therefore alpha proportional to minus Y, alpha proportional to minus Y. इस प्रकार से यहाँ पर हमने प्रूफ कर दिया त्वरण प्रोपोर्शनल टू ऋणात्मक विस्थापन। और ये बात आपको मैं पहले पढ़ा चुका हूँ कि जब त्वरण ऋणात्मक विस्थापन के बराबर होता है तो पिंड की गति क्या होती है, सिंपल हार्मोनिक मोशन। यहाँ से हमने प्रूफ कर दिया कि पेंडुलम की गति सरल आवर्ती गति होती है। ओके, तो यहाँ पर हमने बताया कि पेंडुलम की गति सरल आवर्ती गति होती है। जब हम पेंडुलम को दोलन कराते हैं तो उसकी गति सरल आवर्ती गति होती है। कैसे प्रूफ किया, क्योंकि कहीं पर भी किसी भी पिंड की गति को यदि आपको सरल आवर्ती गति प्रूफ करना है तो सबसे पहले आपको प्रूफ करना होता है कि उसका त्वरण जो होता है वह उसके ऋणात्मक विस्थापन के समानुपाती होता है। अब जब ये प्रूफ हो जाएगा कि इसकी गति सरल आवर्ती गति हो गई, तब हम निकाल सकते हैं इसका आवर्तकाल। तो अतः देयरफॉर अब इसका आवर्तकाल, सिंपल पेंडुलम का आवर्तकाल और बराबर हम इसको फार्मूला को लिख दें तो ये होता है विस्थापन बटे त्वरण।
विस्थापन बटे त्वरण, ये इसका फार्मूला होता है। मतलब इसको हम यदि सांकेतिक रूप से लिखें तो t equal to root of y upon alpha. कब? जब उसकी पिंड की गति सरलावर्ती गति होती है। यह फार्मूला सिर्फ और सिर्फ उन्हीं पिंडों के लिए लागू होता है जिनकी गति सरल आवर्ती गति होती है, सिंपल हार्मोनिक मोशन होता है। तो सरल आवर्ती गति होने के कारण इसका जो आवर्तकाल है वह root of y upon alpha होगा। दैट इंप्लाइज, अब इसको सॉल्व करें अपन, that implies t equal to under root of y upon alpha. तो यहाँ से वाई अपान अल्फा का वैल्यू निकालो, यहाँ से, यहीं से मैं लिख दूँ यदि वाई अपान अल्फा को, जैसे पिछले टाइम हमने पढ़ा था, तो यहाँ से वाई अपान अल्फा यदि हम निकाल लें, देखो वाई अपान अल्फा इसको इधर, तो ये क्या हो जाएगा एल अपान जी, ये निकल जाएगा। इस एल अपान जी को हम यहाँ पर पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा टी इक्वल टू, अच्छा सॉरी यहाँ पर बाहर टू पाई लिखना भूल गया मैं, यहाँ पर टू पाई लिख दूँ, t equal two pi under root ये एल अपान जी, ये हो जाएगा t equal to two pi root of L upon g. ये इसके आवर्तकाल के लिए फार्मूला होता है। तो आपको यदि एग्जाम में पूछे कि सरल लोलक के आवर्तकाल की गणना कीजिए, तो यहाँ पर हमको लिखना है कि सरल लोलक का आवर्तकाल t equal to two pi root of L upon g होता है। क्लियर। अब इस फार्मूला की सहायता से हम पृथ्वी, किसी स्थान पर पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण की गणना कर सकते हैं कि पृथ्वी के पर्टिकुलर किसी प्लेस पर, पृथ्वी के किसी स्थान पर गुरुत्वीय त्वरण का मान कितना होता है, ये नि-, निकाल सकते हैं। तो कैसे निकालेंगे, देखो जी की गणना, स्मॉल जी की गणना, मान लो हमको प्रयोगों के द्वारा स्मॉल जी की गणना करना है, तो स्मॉल जी की गणना किस प्रकार से किया जाएगा। अभी हमने फार्मूला पढ़ा t equal to two pi under root L upon g. That implies, अब क्या करें, हम दोनों पक्षों का वर्ग कर दें, तो दोनों पक्षों का वर्ग करने पर टी स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, four pi square into L upon g, ये हो जाएगा। और देयरफॉर जी को इधर ट्रांसफर कर दें तो जी इक्वल टू ये हो जाएगा four pi square into L और upon T square, upon T square, और ये होता है जी की गणना। तो इस सूत्र की सहायता से हम क्या कर सकते हैं, जी की गणना कर सकते हैं। ओके, तो ये जी की गणना करने का फार्मूला है, ये ध्यान रखना। इसके बाद हम सरल लोलक का नियम, सरल लोलक का नियम या कह सकते हैं कि आवर्तकाल को प्रभावित करने वाले कारक, इस पर डिस्कस करें तो यहाँ पर देखो अभी हमने पढ़ा है कि t इक्वल टू होता है two pi root of L upon G, t equal to two pi under root L upon G। तो इसका पहला नियम यह है कि टू पाई तो यहाँ पर कांस्टेंट है, ये टू पाई कांस्टेंट है, तो एल और जी इसको प्रभावित करेगा और किस प्रकार से प्रभावित करेगा, t प्रोपोर्शनल टू होगा अंडर रूट एल। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे हम प्रभावकारी लंबाई को बढ़ाएंगे, जैसे जैसे हम क्या करेंगे, पेंडुलम की प्रभावकारी लंबाई को बढ़ाएंगे, वैसी वैसी दोलन काल भी क्या होते जाएगा, बढ़ते जाएगा। एक क्लास में और लूंगा इसका अभी, जिसमें बहुत छोटी छोटी चीज़ों पर कॉम्पिटिटिव लेवल पर डिस्कस करूंगा। आज के क्लास में आपको सिंपल पेंडुलम को कंप्लीट ढंग से तैयार करना है और ये टॉपिक जब आपका अच्छे से तैयार हो जाएगा तभी मेरा अगला लेक्चर आपको समझ में आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। उसके बाद फिर हम दोलन के बाद तरंग पढ़ेंगे, फिर हमारा इलेवंथ का कोर्स एक प्लेलिस्ट में कंप्लीट हो जाएगा। किसी भी स्टूडेंट यदि पहले चैप्टर से लास्ट चैप्टर तक पढ़ना हो तो इस प्लेलिस्ट पर आपको पूरा मिलेगा। और हमने न्यू बैच स्टार्ट कर दिया है 2023 के लिए। तो 2023 के लिए हमारा जो बैच हुआ है उसमें LIVE CLASS पर हम आपको पढ़ा रहे हैं इवनिंग में 8 PM में। ओके, दूसरा प्रभावित करने वाला कारक क्या हो जाएगा, T प्रोपोर्शनल टू G के व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो रूट ऑफ वन अपॉन जी होगा इस तरह से। इसका मतलब क्या हुआ, या इसको रूट से हटा दूं, वन को सीधा सीधा साफ लिखूं तो वन अपान क्या हो जाएगा, under root G, one upon under root G ये होता है। और इस तरह से ये दोनों की सहायता से आप प्रभावित करने वाले कारक समझ सकते हो। पहला क्या कहता है कि प्रभावकारी लंबाई को बढ़ाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान भी, सॉरी, दोलन काल का मान बढ़ता है। दूसरा क्या कहता है कि जब गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ जाता है तो टी का मान घट जाता है। जैसे सिंपल पेंडुलम को लेके हम खदान के अंदर चले गए माइंस में, तो आपको मालूम है कि जी को प्रभावित करने वाले कारक में आपने गुरुत्वाकर्षण के चैप्टर में पढ़ा है कि जैसे हम माइंस में चले जाएं तो माइंस में जाने पर जी का मान घटेगा, क्योंकि पृथ्वी सतह से नीचे जाने पर और पृथ्वी सतह से ऊपर जाने पर दोनों कंडीशन में जी का मान घटता है। तो यदि हम खदान में चले जाएं या फिर हम पहाड़ में चले जाएं तो दोनों कंडीशन में क्या होता है, जी का मान बढ़ता है। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि सॉरी टी का मान बढ़ता है क्योंकि जी घटता है। क्लियर? तो ये है सिंपल पेंडुलम और सिंपल पेंडुलम से रिलेटेड ये कंडीशंस, ये जी की गणना करने का फार्मूला, इससे जी निकल जाता है। तो यहाँ तक आपको इस क्लास में तैयार करना है, इस क्लास में आपको यहाँ तक तैयार करना है। एक क्लास और में हमारा दोलन कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जो मैं आपको रिकॉर्डेड क्लास दे रहा हूँ वह इलेवंथ क्लास का जो पेंडिंग चैप्टर था उसका है, क्योंकि कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन कर रहे हैं और एक आध दो चैप्टर के लिए तो साल भर इंतजार नहीं करेंगे मेरा LIVE CLASS का, इसलिए मैं इस चैप्टर को आपको अगेन दे रहा हूँ, स्पेशली उन बच्चों के लिए जिन लोगों ने पूरी पढ़ाई कर ली है और एक आध दो चैप्टर के नाम से उनका क्लास पेंडिंग चल रहा है। क्योंकि इस चैप्टर पर तो मैं अभी समझो दिसंबर जनवरी में पहुंचूंगा, जो LIVE CLASS है उसमें, क्योंकि अभी तो जस्ट स्टार्ट किया है। तो ये चैप्टर आप अच्छे से करिए, मैं बचे हुए पार्ट को भी बहुत जल्दी आपको प्रोवाइड करा दूंगा। Okay, okay, thank you, thank you.